गुट मॉर्निंग बच्चो तुड़े विल डिस्कॉस चैप्टर सिक्स फेलिंग हाबिट्स अप अनिमल सेक्षिन ए बच्चो क्या कहता है एक अंतर बताईए हर्भी वोर्स अनिमल और अम्निवोर्स अनिमल में गिव वन एक्जाम्पल सब इच और इसका एक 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 एक्जाम्पल भी देना है तो हर्भी वोर्स अनिमल्स अम्निवोर्स अनिमल्स हर्भी वोर्स अनिमल्स विच इट स्मॉल प्लांट्स और अदर पार्ट्स अप्ट्री हर्भी वोर्स अनिमल्स क्या होगा जो प्लांट और प्लांट के पार्ट्स को खाएंगे तो इसमें एक example देता है मैंने यह आपे दो दिया है got cow, omnivores animals, animals which eat both plants and animals ऐसे animals जो दोनों को खाते है plants को भी और animals को भी तो इसमें crow, rat, bear now question number two, how does a lizard take its food, question कहता है बच्चों कि एक lizard कैसे अपना भूजन लेता है तो answer क्या होगा, a lizard catches its prey with the help of sticky tongue, lizard क्या करते है अपने शिकार को अपने sticky tongue से पकड़ते है it doesn't use its teeth to bite or chew the food और यह अपने दातों का इस्तमाल नहीं करते है फूट को काटने में और चवाने में now question number three, explain the term chewing the cud बच्चों बताईए, chewing the cud से आप क्या समझते हैं इसको explain कीजिए तो some animals first nibble their food and put inside their body कुछ animals क्या करते हैं, पहले food को क्या करते हैं, काटते हैं और अपने चवाते हैं और अपने body में रख लेते हैं when they relax, जब वो relax करते हैं, bring back part of the food और उस food का कुछ part को वापस अपने mouth पे लाते हैं and chew it properly और दुबाराओं से क्या करते हैं, अच्छे से चबाते हैं this is called chewing the cud और इसे ही क्या कहा गया है, chewing the cud now four number, write any two ways that can help us in taking care of domestic animals कोई दो तरीका बताईए जिससे कि हम domestic animals का take care कर सकते हैं there are lots of ways, बहुत सारा तरीका है जिससे हम domestic animals का care कर सकते हैं two ways that can help us in taking care of domestic animals are domestic animals should be protected from hot and cold domestic animals को क्या कहने चाहिए बचाना चाहिए बहुत ज़्यादा गर्मी से और शर्दी से shelter should be clean, dry and airy और जिस जगह पे उसे हम रखते हैं, वो जगह साफ सुत्यों नहीं चाहिए dry, सूखा होना चाहिए और हवादा होना चाहिए now question number five, how do butterfly and mosquito have their food बच्चो question पूछता है, butterfly और mosquito अपना food कैसे लेते हैं answer, butterfly and mosquito have a long hollow tube like structure this help them to shuck their food क्या कहता है बच्चों कि butterfly और mosquito दोनों के पास क्या होता है एक hollow tube like structure अब देख रहोंगे मैं पीक में दिखा रही हूँ उसके पास क्या है एक tube like structure इसी से वो क्या करते हैं शक करते हैं चूजते हैं अपने food को thank you